तत्रिया काल मैं हां चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हो अमरत पर सार अमरत पर सार दे विश्पदर दे दर्शकाना बहुत बहुत स्वागत है आज चर्चा कर रहे हैं के जो श्रोमणी अकाली दल दी हार होई है उन्जा फेर जमेका निन के चाड़ू ही फेर देता है अखबारान के चछ抜बान के कुश्य में अकाली दलदे सीनियर को लीडर ने भीहानदी देतें जिना दी आत्मा जाग दीया है ये जो अन्नलग दा पेश करांगा फिगर्ज भी पेश करांगा अथ यह भी दसांगा कि किस तरह पार्टी जेड़ी है बड़े लम्मे समयतों हिठां ही हिठां जा रही है और उस दा जो रुजान है एह हुन तबाई वाला है इस तो पहले के मैं चर्चा शुरू करां मेरी आप जी नूग जारश है के जे कर तुसी एस चैनल नूँ जानी अमरत पर सार नूँ हुन तेकन सब्सक्राइब नहीं कीता ता इसनू सब्सक्राइब करो इसनू लाइक करो इदी बैल आइकन जरूर दो बहुत आं जो वीडियो सिद्धी तो आनू मिले उन्हे थे गाल यह है के जो हार होई है ओस हार बीच सिरफ अकाली दाल दी लीडर्शिप शिरमशार नहीं होई बलके ओ कि थे मूद खान जोगी भी नहीं और यह थे तो आनू दसांगा पहली गालता यह है के अकाली दाल दे दस जो उमीदवार सी पारलिया मेंठ दे चोनाच लोग सबा दे चोनाच उत्रे सी उन्हा दियां जमानता ही जबद होगी एक किनी शरम वाली गाल है के एक सो तिन साल प्राणी शिरमशार अकाली दल दा दो हजार चवी विचा के इनना जलूस निकल गया के उन्हा नू सिख वोटर भी वोटां पाण नू त्यार नहीं पंथक सोच वाले वोटर भी अकाली दल दे लीटरां वाल मुह नहीं कर दे पिठ मोड लें दे और सिरफ एक कैंडिडेट दी जितो ही है बीबी हर सिम्रत कोर जी बठिंडे तो जिते आन नो इस रोमणी अकाली दल दे परदान सुखबीर बादल दी पतनी आन अते बिक्रमजीत सिंग्बडीट या दी पैंड हान तो जो ब्याना आयान उन्हा ब्याना जे क्या गया है के जेडी उन्हा दी अपड़ी सीट सी बिठंडे वाली वो उन्हा ने बहुत सारी मेनत करके ते चंगी नाथ पाज करके उन्हा ने जित लेगिया है बाकी सीटां ते जेड़ा है कैंडिडेट हार गयान ते दास ते जमान ताजबत हो गया हूंड मैं तो अनुए थे एक बड़ी महत्तब पुरण जो तथ तो आड़ेनाल सांज्या कर रहे हैं वो एह है के 117 असेंबली हलके बढ़ देया ते जोस्ता रहां ओदे विच्चों 108 ते अकाली दल जेड़ा है ओ हारया ही नहीं बलके उदी जमीन अल गराफ लग गया है लोकाने वोटा ही नहीं पाईया है लोकाने अकाली दल दे जोन निशान वल ना देख्या है ना मू की ता इस करके जमानतां जेबत हो गया हूंड टा जितिया नहे ना नए ओदेवारे मैं तो अंदस्दा के नौ ऐसिंबली सेग्मेंट वीच ए सब तो अगे रहे हैं यह जो नौ असेंबली सेग्मेंट आना विच्चों साते सेंबली सेग्मेंट कल्ले बठिंडे लोगसबा चोन हलके देहां जितों अर सिम्रत को चोन ला दे। दो असेंबली सेगमेंट फिरोजपुर विच्छान जिना विच्छों के अकाली दाल उपर आया जानी के बाकी जो कैंडिडे उमीद वार सी उनानों पिछे चाड़ा। उन्तों पता है भी जेड़ी फ्रोजपुर दी पारलियामेंट दी लोगसबा दी सीट सी एदे सिटिंग एमपी सरदार सुकबीर सिंग बादल परदान सुरुम नी अकाली दालसन पर उनाने उत्तों चोन लड़नतों मूँ मोड लिया क्योंके मैंनू एं लगदा है और जो ब बादल जी नूं पता लग गया सी के वो फ्रोजपुर तों हार जानगे एस करके उन्हाने उत्तों चोन नहीं लड़ी और दूसरे पास से उन्हान दा एवी विचार है के बिक्रम मजीठिया ने खंडूर साब तो सीट एसली छट दीती क्योंके उन्हान नूं पता लग गय के वो उत्तों जितनी सक दे और उन्हान ने उत्ते विर्षा सिंग वल्टोया नूं खड़ा कर लिया उन्हान दा खास बंदा है वो सुभी जीदा भी खास बंदा है उन्हान एक कांसीच्योंसी असेप्ट करनी पही और ओ फाड़ी आया हुन सब पासे यह क्या जानदा है विर्षा सिंग बल्टोवा फाड़ी तो ए नम्या उदा नाम करन होया हुन मैं तो नूं एस चर्चा विच होर जैदा तथ लिया के दस्ता के श्रोमणी अकाली दल दा जड़ा नगार शुरू है ए दोजार बारां तो शुरू है दोजार बारां दिया जो असेंबिली चोन होयां उना विच अकाली दल नूं 117 सो श्विजा सीटा मिली उना ने रल के बीजेपी नाल सरकार बनाई जेड़ी 2017 विच चोना होयां अकाली दल दा जेड़ा पठा बैठना शुरू हो गया कुल पंद्रां असेंबिली सीटां जित सके और उस्तो बाद दो जार बाई विच जेड़ा एना दा डिकलाइन इना दा ग्राफ गिरना शुरू होया सी ओ थले य थले जा रहे सी ना पार्टी दे लीडरां तो पार्टी कंट्रोल हो रही सी ना उना दा लोकां दे दिलां विच ओं उतर चुके सं सारे लीडर So, 2022 विच सरफ तिनτι असेंबली तां जित सकी श्रोमणी अकाली दल बादल So, 92 तां जित गी आम आद्मी पार्टी नमी पार्टी थी लोका ने जो बेरुखी दुखाई श्रोमणी अकाली दलनों उना ने आम आद्मी पार्टी देख जाने पारते बानवे सीटां लेगे उन्ट स्वाल है कि ए तां होई तो आनू मैं फिगर ते से अंकड़े दस के दस्याय भी किस तरह अकाली दल जेड़ा है ए एक खाई वाल हेटा नू जा रहे है कदों पूरा डुबेगा ए मैं आले कुझ नहीं कह सकता हुण मांग की शुरू होई है मांग शुरू होई है कि जो इश्रोमनी अकाली दल देपर्दान अन सुपवीर सिंग बादल उना नू एक पासे हो जाना चाहिए है क्योंके लगातार तिन चोणा ओ हार चुक है नूर बड़ी नमोशी हो रही है बड़ी शरम आ रही है वड़े वड़े लीडर आनू और किते मू धखान जोगे नहीं आनू सब तो पहला तो मैं गाल करांगा के पार्टी दे सरप्रस्त सुखदेव सिंग्टी इंडसा जी जो के अंदर विच मंत्री भी रहे मेंबर पार्लियामेंट भी रहे उन्हाने एक है के ए सारी जिम्मवारी जिडिये सुखवीर बादलते पैंदी है के पार्टी ने चोणा हारियान और उसनू ए जिम्मवारी लेनी चाही दिया है के ओदे गल्द फैंसलियां करके जेड़ी पार्टी है उस दा एस तरह दी दुर्दशा होगी है के लीडर कित से मूँ देंड जोगे नहीं तो जो सरप्रस्त दा ब्यान है सरप्रस्त दा मतलब यह है जेड़ी कुर्सी जेड़ी पद्वी पार्टी दी सर्दार परकास सिंग बादलुरा ने खाली कीती जदो यस दुनिया तो चले गे ओ सरप्रस्त दी जो पद्वी सी ओ सुपर आके बठाया गया इज्यत मान नाल ता जो ओ अपना श्रोमनी अकाली दर सम्योक ओस नूँ वाइंड आप कर दें सुपीर नूँ ए उमीद सी के जे कर टींड़ी सासाब वापस श्रोमनी अकाली दाल भी चा जानगे उना दा अकाली दाल बड़ा मजबूत हो जाएगा अते ओ पार्लियमेंट दी सीटां जितनच कामयाब होण गे पारजया नहीं होया उना ने अपने पैर ते आपी को आड़ी मार लई के उना ने अकबाल सिंग चूंदे नू संगरूर जो लोक सबाहल का होदी टिकट दे दिती अते सुखदेव सिंग टिंड सा जी दे बेटे परम परमिंदर सिंग टिंड सा साब का मंत्री नू एग्नोर कारता ओस ते ए जो सीट सीगी ओस लेही सुखदेव सिंग टिंड सा परमिंदर सिंग टिंड सा आते उना दे समर्थक वरकर बरनालेच भी बहुत आनो संगरूर वीच ये ते संगरूर ना लग दियां बहुत सारिया हल के हाँ चोना दा इन पर बाव है इन्फुलूंस है उन्हा ने चोना विच जो इकबाल सिंग चूंदे दा परचार करन तो ना करती ए सीट जेडी सीगी ए मीथ हेर जो आम आदमी पार्टी विच सरकार विच कैबिनेट मंत्रियान उन्हा ने बड़े बड़े मारजनाल जित ले तो होना आई गल के उन्हा दे कैडिडेट दी जवानत भी जपत होगी और शरमशार होई इस्तिती इत्थे जो बड़े गल कही है ओ कही है पार्टी दे मले मनपरीज सिंग ऐली जी उन्हा दा ए कहना है के ओ पार्टी दिया एस हार नो बड़े निमोशियों ये उन्हा के दस कैंडिडेट आ निया जमानता ही जपत होगी ये पार्टी अंदर इन्हा नगार आ गया है एस नू कोई चलान ले एस नू अग्गे वदान ले एक सुद्र होए लीडर्शिप चाही दिया है उन्हा ने गया के वो उतनी देर पार्टी दिया गती भी दिया विच कोई हिस्सानी लेंगे जिन्नी देर चुंदा रपोर्ट जेड़ी सीगी उधिया जो रेकमेंडेशन उधिया जो लबतान उधिया जो सफारशन उन्हा नू लागू नहीं किता जानदा पर ओदे बेच जेड़ी सब तो मत्वपुर्ण सफारश किती गई वो एक किती गी के किती जाए नमें लीटर नू पार्टी परदान बनाया जाए जो ए अली साब ने इंडिरेक्ट वे नाल ए मांग कर लेए के सुखवीर बादल पार्टी दे परदान तों रजाइन करन जमेके टींडसा साब ने भी किया के वह जिमवारी लैंड के उना करके चेड़ी है पार पार्टी दे प्रेजिडेंट लाओ क्यूंके तो अड़े परबाबनाल पार्टी नू दुखसान हो रहा है अते तो अड़े एस करके तो अड़े परबाब ही नहीं आगा के तुसी होर कैंडिडेट्स नू उमीद वारा नू वोटां भी कुआ सको अलेक्शन भी जता सको प उनने बियान देता है के सरदार सुखबीर सिंग बादल हार दी जिमवारी लेंदेो पार्टी परदानगीतों रजाइन करन नमा परदानता ही चुणिया जाएगा जेकर सुखबीर बादल उस पार्टी दे सरवच्ट पदतों रजाइन कर दे उननने एक है के पिछले सत साल वेच युटु कोई पार्टी नियु नियु रही है। पांथ किदर जा रहा है पंथक लोग का दा इरादा की है ओस नूँ पाफण वीच भी नाकाम रही है पार्टी दी लीडर्शिप इथा ही गालनी मुक्दी जड़ी एस तों भी अग्ये गाल होई है साबका मंत्रियन बलदेव सिंग मान उनने एक आए के पार्टी दी जो इस तरह दी बुरी हाथ तो ही है एस ता सानू मंथन करना चाहिए है और एस दे कारण लब के उनना उपर सानू जड़ा है के चलना चाहिए है इस नू समलना चाहिए है उनने भी तरीके ना ले गया के पार्टी तों सुखवीर बादल जड़े नो एक पासे हो जान तां बहुत बहुत चंगा होएगा इत्थे गालने प्रेम सिंग चंदू माजरा साबका मेंबर पार्लियमेंट जो के हारे हन जमानत भी जपत होई है अनांदपुर साब लोकसभा हलके तों उनना दा एक कहना है के जड़ी पार्टी दी सीनियर लीडर्शिप उनने ना तां नहीं लिया सुखवीर बादल दा पर उनने ए सारा उनना जड़ा अटैक है ओ सुखवीर बादल दा ही है के ओ ना दा पंथक मूड नू देख सकें अते ना ही ओ पंथक सोच वाले लोका नू जयानि जड़ी पांथ नाल जिना नू दर दे उनना नू पार्टी वीच लिया सकें उननने ते पिछले तिन दिन तो लगतार स्टेटमेंटा आरियान तो ओ एही कहरें के पार्टी दी हाई कमांड जानी के खडूर साब अते फ्रूर्द कोट जिते दो जड़िन अजाद उमीद वार बड़े मोटां दे मार्जनाल जितें अमरतपाल सिंग दा जो वोटां दा मार्जर है वो पन्याब बिच सब तो जैद है ओ ता एक लख नबे जार तो बाद वोटा ना जितें और उना दा जेड़ा मार्जन है वो प्राइम निस्टर दी जित दे मार्जन तो भी वड़ा दस्या गया और लोगे इस दा चर्चा भी कर दें ता ए जो दो सीटां तो पार्टी हारी है खडूर साब अते फ्रीद कोट उदा बार बार काली लीडरां ने रेफरेंस दिता है के जेड़ी पार्टी दी हाई कमांड है हाई कमांड कोन है पार्टी दे आलन आलन सुक्वीर बादल ओई हाई कमांड आन ओई साब कुज आन ओ जो केंदेयान ओ हुंदा है ते ओ ही सारे फैसले अपने आप लेंदेयान एक तरफा फैसले आन किसी नू कंसल्ट नहीं कर दे उनने तो जब पार्टी दा सरप्रस्त है सुखदेव सिंग टिंड सा जेड़े बहुत अन पवियान इनना तो बहुत सीनियर हन उनना दी भी इनने कदी सला नहीं लेई सो ए जो बागी सुरां उठ रही आहान ए दिन ब दिन दिन ब दिन वद दिया जा रही आन और तुसी देखोगे के कुझ ही दिना विच आउन वाले दिना विच ए होर जड़ा गंबीर संकट बनेगा श्रोमणियों काली दाल ते एदे एक सो तिन सालां जो समागम की तासी मनाया सी ओस विच खुशी दी था निराशाई निराशा जड़ी है ओ पार्टी वरकरानों पार्टी लीडरानों देखननों मिल रही है मसूस करननों मिल रही है और ये जो हार हो रही है इस तों पार्टी दे सिर्फ लीडरी दुखी नहीं पार्टी दे दुखियान और एज़ेडी चुंदा कमेटी रपोर्ट है जिसनू के खुद सक्वीर बादल ने एक कमेटी बना के अपने खास इकबाल सिंग चुंदा जो संग्रूर तो हन अते जिना नू टिक्ट भी दिती आउट आफ दी वे जाके ते टीन सा परवार नू नराज भी कीता यह उना दी बनाई हो यह रपोर्ट है सारे पन्याब जुकों फिर के उना ने रपोर्ट बनाई सी क्योंके दोजार बाइदियां चोणा विच पार्टी कुल जडियां पहले पंदरां सीटां सी गियां दोहजार 17 विच ओ कटके तिन रह गिए जानिक पहले छिजा फिर पं तेहों तुसी देख सकते हूं, नोग असेम्बली सेग्मेंट वीच अकाली दाल एक नमबर ते सी, 117 असेम्बली हल के आच, तो ए जो मंग होन शुरू होई है, किते कतम हों दिया है, ऐसी तो अनू एदे नाल, जो जो बनेगा फ्यूचर श्रोमणी अकाली दाल वीच की तो अनू उमीद है, तो अनू जेड़ी असी आज दी ए चर्चा कीती है, ए पसांद आई होएगी, अते तुसी एसनू आपने मित्रां, सबनियां, दोस्तानाल एसनू बात तो बात सांजी करो, क्योंके एक जाद पत्तर कारी दी चंगी बनूगी दा मिसाल है, और मैं एस च जर्चानू समाप करदा, आप साब जीदा बहुत बहुत तनवाद करदा, सासरी आकार.